हेलो सोल फैमिली, आप सभी का बहुत सारा welcome है आपके अपने चैनल easy life triple one के ऊपर। आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि अगर आपके घर में अचानक से नेवले ने आना शुरू कर दिया है या अचानक से आपको कहीं नेवला दिख जाता है तो यूनिवर्स का क्या संकेत है, क्यों दिख रहा है आपको नेवला? क्योंकि इत्तेफाक से कुछ भी नहीं होता है, जो भी होता है यूनिवर्स के प्लान के हिसाब से होता है। तो अगर आपको अचानक से नेवला दिख जाए, बटरफ्लाई दिखे, फेदर्स दिखे, हनी भी दिखे, इन सारी चीज़ों का दिखना इत्तेफाक नहीं है। ये सारे जीव जंतु, कीड़े मकोड़े हमें कोई ना कोई संकेत दे रहे होते हैं। हमें पता नहीं है, हमने उतने ज्ञान प्राप्त नहीं किए, इसलिए हम समझ नहीं पाते हैं कि भविष्य में घटने वाली घटनाओं के लिए यूनिवर्स हमें पहले से गाइड कर रहे हैं, लेकिन हम नहीं समझ पा रहे हैं। लेकिन अगर आपको पहले ही पता चल जाए, अगर आप समझ जाएं कि ये सारे संकेत आपको क्यों मिल रहे हैं, तो ये कितनी अच्छी बात हो सकती है। तो अगर आपको नेवला दिख रहा है तो आज आप जान सकते हैं कि उसका मतलब क्या है। बट उससे पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मिलते हैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बहुत सारी वीडियोस, जिससे आप अपनी लाइफ के किसी भी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि नेवला आपके घर में क्यों आ रहा है या क्यों दिख रहा है। तो अचानक से आपके घर में नेवला दिख जाए और आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये नेगेटिव है या पॉजिटिव है, तो सबसे पहली बात ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता है। ये परमात्मा की तरफ से संकेत मिल रहा है आपको कि अगर आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा दुखी रहने लगे थे, बहुत ज़्यादा नेगेटिव रहने लगे थे, तो वो सारी चीज़ें आपकी लाइफ से दूर होने वाली हैं और एक पॉजिटिव साइकिल शुरू होने वाली है। तो बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत है अगर आपको कहीं भी नेवला दिखा है तो, चाहे आपको अपने घर के आसपास दिखा हो, आपके घर में दिखा हो, आप सड़क पार कर रहे हो वहाँ पे दिखा हो, कहीं जंगल में दिखा हो, कहीं भी आपको नेवला दिखा है तो आपके लिए ये बहुत खुशी की बात है और बहुत पॉजिटिव साइन है। बात करें इसके दूसरे मीनिंग की, तो अगर नेवला आपके घर आता है और आपके पूजा रूम में, आपके पूजा वाले स्थान पे चला जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा खुश होने वाली बात है। आपके यहाँ अचानक से कहीं ना कहीं से धन आएगा, आपकी लाइफ में पैसों की कमी जो थी वो दूर होगी। अगर आपके पैसे किसी ने ले लिए थे और लौटा नहीं रहा था तो वो पैसे भी आपके मिल जाएंगे, या फिर किसी भी तरह से आप अपने पैसे को खो बैठे थे वो पैसे मिल सकते हैं।
ये भी हो सकता है कि आपके घर में पूर्वजों ने कहीं धन रखा हो और आपको पता नहीं है, वो भी मिल सकते हैं। नेवला अगर पूजा रूम में आ जाए तो ये बहुत पॉजिटिव साइन होता है और ये इसी तरफ इशारा करता है कि आपको गड़े हुए धन भी मिल सकते हैं, भी मिल सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर किसी को गड़े हुए धन मिल जाए, क्योंकि हर किसी के पूर्वज धन को गाड़ के नहीं रखते हैं, ठीक है जी। लेकिन हाँ, अगर आपके पूजा रूम में आया है और आपने कहीं भी पैसे इन्वेस्ट किए हैं और वो पैसे वापस मिलने की उम्मीद नहीं है, तो हो सकता है कि वो पैसे आपको मिल जाए, क्योंकि नेवला पूजा रूम में इसीलिए आया है कि आपको आपकी खोई हुई चीज़ें वापस मिलेंगी और खोई हुई चीज़ों में से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके पैसे ही हैं। अगर नेवला दिख रहा है पूजा रूम में तो आपके पैसे ज़रूर मिलेंगे, चाहे वो इंसान चाहे या ना चाहे देना, उसको देने ही पड़ेंगे। उसके मन में ऐसे विचार आ जाएंगे कि आपके पैसे वो लौटा देगा। अगर आप जॉब कर रहे थे और सैलरी नहीं बढ़ रही थी तो हो सकता है कि अचानक से आपके बिना बोले, बिना उम्मीद के आपकी सैलरी बढ़ सकती है। इसके अलावा आप कोई भी कार्य कर रहे हैं या कर रहे थे जिसमें आपको ग्रोथ कई महीनों से, सालों से नहीं दिख रही थी और आपके पूजा रूम में नेवला आके और घूम के चला जाए या फिर आना शुरू कर दे, तो समझ लीजिए कि आपकी ग्रोथ सौ गुना तेज़ी से बढ़ने वाली है। ठीक है जी, तो बहुत खुश होने की ज़रूरत है अगर आपके घर में नेवला आ रहा है। अगर बात करें इसके तीसरे संकेत की, तो अगर आप कहीं कोर्ट केस में फंसे हुए थे, कहीं ज़मीन ले रहे थे, वो ले नहीं पा रहे थे, किसी ना किसी वजह से टल जा रहा था, मतलब आप कोई भी काम करने जाते थे, कोर्ट में जाते थे तो आपका काम नहीं हो पाता था, ज़मीन लेने जाते थे तो वहाँ भी नहीं हो पाता था। अगर नेवला दिख जाए आपको रास्ते में जाते हुए, अगर आप ज़मीन के लिए जा रहे हैं और रास्ते में नेवला दिख जाए, या फिर आप कोर्ट केस के लिए जा रहे हैं और रास्ते में नेवला दिख जाए, तो आप समझ लीजिए कि आपकी जीत पक्की है, आपका काम होके रहेगा। बात करें इसके चौथे संकेत की, तो अगर नेवले को आप सांप से लड़ते हुए या सांप को मारते हुए देखते हैं तो समझ लीजिए कि ये थोड़ा नेगेटिव संकेत है, क्योंकि हो सकता है कि आपके दुश्मन आपके आसपास ही हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है, इसलिए ये यूनिवर्स इशारा कर रहे हैं आपको कि अपनी हर सीक्रेट बातें सबसे शेयर ना किया करें। हो सकता है कि जो आपके सबसे ज़्यादा करीब है वही आपका दुश्मन हो, वही आपका हर बात जाके बाहर शेयर करता हो, इसलिए थोड़ा आँख और कान को खुला रखिए और अपनी बातों को शेयर करने के लिए सही इंसान का चयन कीजिए। ज़रूरी नहीं कि वो इंसान आपका अपना ही हो। बहुत बार ऐसा होता है कि आपका जो सबसे ख़ास रहता है वो आपके साथ कुछ गलत कर बैठता है और जो दूर दूर तक कोई रिश्तेदार नहीं है वो आपके साथ अच्छे रिश्ते निभा जाता है। तो इसलिए यूनिवर्स आपको बोलना चाहते हैं कि अगर ऐसा दिख रहा है कि सांप और नेवले को लड़ते हुए आपने देखा तो थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है। आसपास के लोगों से बच के रहिए। हो सकता है आपके आसपास आपसे जलने वाले लोग बहुत ज़्यादा हों, तो डोंट वरी. अगर यूनिवर्स इशारा कर रहे हैं तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बिना टेंशन के लाइफ को खुशी से जीना सीख लीजिए, क्योंकि आप अगर पॉजिटिव रहेंगे तो लाइफ में डेफिनेटली पॉजिटिव चीज़ें ही आकर्षित होंगी। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड बहुत सारी लॉ ऑफ अट्रैक्शन की वीडियो हैं जिससे आप अपनी लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। एंड अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो मेरी इंस्टा I D sky wings triple two है। आप वहाँ पे आके मुझसे अपनी कोई भी बात शेयर कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you.